पूर्णिया लोकसभा क्षेत्र से bima bharti RJD के उम्मीदवार हैं जो लगातार चुनाव प्रचार कर रही हैं और अभी गांव-गांव घूम रही हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। बीमा जी, इस बार मुद्दे क्या हैं चुनाव के? लगातार आप चुनाव प्रचार भी कर रही हैं, पहले जेडीयू में थी, अब आरजेडी में आ गई और अभी लोकसभा से चुनाव भी लड़ रही हैं।
बिल्कुल। सबसे पहले तो जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी और जो हमारे पितातुल है, जो उनका स्नेह प्यार मुझे मिला है और महागठबंधन का उम्मीदवार मुझे बना करके लोकसभा लड़ने के लिए पूर्णिया में जो उन्होंने निर्णय किया महागठबंधन के सभी नेता ने, उस सभी महागठबंधन के नेता को दिल से हम प्रणाम करते हैं, आभार व्यक्त करना चाहती हूँ और जनता का सेवा हम करेंगे। जिस तरह से हम रुपौली में सेवा किए हैं, लगातार एक बार नहीं पांचवा टर्म मुझे यहाँ के स्नेह प्यार दे करके विधानसभा भेजने का काम किया है। हमने जनता का सेवा किया है और 2000 ईस्वी से निर्दलीय से लेके अभी तक 5 बार मुझे मौका देने का काम किया है और जिस उम्मीद से हमको जिताने का काम किया, हमने विकास किया है।
यहाँ से आपकी लड़ाई किसके साथ है? क्या pappu yadav के साथ लड़ाई है या फिर संतोष कुशवाहा से है?
हमको किसी से लड़ाई नहीं है और डायरेक्ट हम जनता का अदालत में जा रहे हैं और सभी जनता से स्नेह प्यार मुझे मिल रहा है भरपूर।
pappu yadav ने ये कहा है कि टिकट उनको मिलना था लेकिन आपको मिल गया। कांग्रेस में अभी भी हैं वो और उनके घर पर बड़े बड़े पोस्टर भी लगे हुए हैं, होर्डिंग भी लगे हुए हैं कांग्रेस के।
आप कहाँ से कांग्रेस में रहेंगे? आप निर्दलीय नॉमिनेशन कर दिए हैं। महागठबंधन का हुआ धर्म निभाते तो आज मेरे साथ रहते, महागठबंधन के साथ रहते, और इसलिए वो अब कहाँ से, कोई कुछ पार्टी में नहीं है वो।
वो कह रहे हैं कि उनके साथ धोखा हो गया।
कोई धोखा नहीं हुआ है। हमारे महागठबंधन के जो नेता है जो तय करके मुझे भेजा है, हम उस पर फोकस करेंगे, हम अपने जनता के साथ बीच में रहेंगे।
लेकिन अगर वो कांग्रेस का सिंबल लगाकर घूमेंगे, कांग्रेस का झंडा उनके प्रचार में दिखेगा, तो जाहिर सी बात है जनता को तो कंफ्यूजन होगा ही होगा।
बिल्कुल, उस पर जो है कार्रवाई होगा पार्टी की तरफ से। हमारे जो कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष है उसका बयान भी आ गया है, उस पर कार्रवाई भी होगा और पार्टी से निकाला जाएगा।
नहीं, pappu yadav ये कह रहे हैं कि हमारे नेता जो हैं वो प्रियंका गांधी है, राहुल गांधी हैं और हम उनका साथ नहीं छोड़ सकते।
उनका जो नेता राहुल गांधी थे और प्रियंका जी उनके साथ थे, तो फिर क्यों नहीं उसका बात मानने का काम किया? क्यों नॉमिनेशन देने का जो है निर्णय लिया, नॉमिनेशन दिया? मानते नेता का जो आदेश मानते तो नॉमिनेशन नहीं देते। जहां महागठबंधन का उम्मीदवार है तो उसका क्या जरूरत था नॉमिनेशन करने का?
अच्छा, क्या ऐसा हुआ जो आपको जेडीयू छोड़कर आरजेडी में आना पड़ा?
जहां जिस तरह से मुझे प्रताड़ित किया गया, आपके चैनल के माध्यम से हम बताने का काम किए हैं और सरकार में रह कर के जिस तरह से मेरे साथ हुआ है पूरे देश पूरे दुनिया जानते हैं। इसको हमको नहीं लगता है कि दोहराने का जरूरत है, दोहराने की जरूरत है। और इसलिए हमको जनता का प्यार मिल रहा है, जनता का असीम कृपा मुझ पर है और जनता पर हम फैसला छोड़ते हैं कि वो किसको लोकसभा में चुनेंगे और जनता का अदालत में हम जा रहे हैं।
pappu yadav ये कह रहे हैं कि वो इससे पहले भी निर्दलीय सांसद यहाँ से रहे हैं और फिर एक बार जनता का आशीर्वाद उनके साथ है,
हाँ। देखिए, हमने कहा कि निर्दलीय से हमने पूर्णिया के लोकसभा में ही रुपौली विधानसभा आ रहे हैं, तो जनता का सेवा लगातार करते आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि पूर्णिया भी माँ है, मधेपुरा में भी माँ है, सुपौल में भी माँ है, कहाँ से तय करेंगे, किसको माँ मानते हैं? मेरा भी पूर्णिया धरती है, मेरा भी माँ है, मेरा भी परिवार है, हम भी पूर्णिया के बहू बेटी हैं, हम लगातार सेवा करते आ रहे हैं, तो कहाँ वो जाएंगे? और इसमें तो साबित हो गया कि यह बीजेपी का एजेंट बन करके महागठबंधन को हराने का काम करने का उन्होंने निर्णय लिया है।
तो क्या उनको वापस ले लेना चाहिए या पार्टी को उनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए?
पार्टी तो स्वतः उस पर कार्रवाई करेंगे ही, पार्टी तो बयान भी आ ही गया है, निकालेंगे ही। बीजेपी के एजेंट बन के काम करने आया है, महागठबंधन के क्षति पहुंचाने के लिए वो आया है।
तो आप लगातार घूम रही हैं, जनता का समर्थन कितना आपके साथ है?
बहुत समर्थन आप देख रहे हैं कितना समर्थन है, हमारे सभी कार्यकर्ता है, हमारे एक एक जनता है और पूर्णिया का जनता का मन बन चुका है। महागठबंधन के सभी कार्यकर्ता जिताने का निर्णय ले चुका है, आप कोई भी बदल नहीं सकता है।
अभी लगातार चुनाव प्रचार चलेगा,
बिल्कुल बिल्कुल, जनसंपर्क में हम लगे हुए हैं और हर गांव जा रहे हैं, हर मोहल्ला जा रहे हैं, हर लोग से मिल रहे हैं।
लेकिन आपके नेता पर ही pappu yadav सवाल खड़े कर रहे हैं, tejashwi yadav और lalu yadav के ऊपर कि उन्होंने धोखा दिया, जबरन ये सीट उन्होंने ले लिया, हमको बोल रहे थे कि आप मधेपुरा चले जाइए।
बिल्कुल, पार्टी का जहां निर्णय होगा उसको वहां जाना चाहिए। मधेपुरा तो वहां पर उनका क्षेत्र भी है, वहां से चुनाव भी लड़ रहे हैं, कोई नई बात तो है नहीं। वहां जहां महागठबंधन निर्णय करना चाहिए वहां उसको जाना चाहिए लड़ने के लिए, तो सम्मान के साथ जाना चाहिए, इसमें कहाँ कोई मत, उनको जाना चाहिए। तो आप यहाँ से जो निर्दलीय से जो नॉमिनेशन किए हैं तो जनता जवाब देने के लिए तैयार है। पूर्णिया का जनता ही निर्णय करेंगे फैसला।
tejashwi yadav और lalu yadav का पूरा आपको समर्थन है, साथ है।
बिल्कुल, हमारे भाई जो आदरणीय tejashwi yadav है वो नामांकन में आने का काम किया, हमारे नॉमिनेशन में आए, तो इसलिए हमारे भाई का प्यार है, हमारे पिता का प्यार मिल रहा है, हमारे माँ राबड़ी देवी का प्यार मिल रहा है, हमारे जनता का प्यार मिल रहा है, एक एक कार्यकर्ता का प्यार मिल रहा है, एक एक महागठबंधन के सभी कार्यकर्ता जनता का सभी का भरपूर प्यार मिल रहा है।
तो ये थी bima bharti जो लगातार चुनाव प्रचार कर रही हैं अपने क्षेत्र में और साफ तौर पर यह कह रही हैं कि पार्टी ने उनको कह दिया है pappu yadav के खिलाफ कार्रवाई होगी, क्योंकि वो बीजेपी का बी टीम बनकर काम कर रहे हैं। और सीधे तौर पर bima bharti ने ये कहा है कि उनका लोगों का समर्थन काफ़ी उनके साथ है और यही वजह है कि उनकी लड़ाई किसी से नहीं है, बल्कि जब रिजल्ट आएगा तो सब कुछ साफ हो जाएगा कि कौन किस पर कितना भारी पड़ता है।